prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं हूं firoj hashmi, आप देख रहे हैं prahar times. uttar pradesh के हाथरस में 14 सितंबर को ऐसी दरिंदगी सामने आई थी जिसने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। दरअसल 14 सितंबर को 19 साल की लड़की के साथ पहले आरोपियों ने गैंगरेप किया और उसके बाद वह किसी से बोल ना सके, उसके लिए उसकी जीभ काट दी। इतना ही नहीं, उस लड़की को इतना बेरहमी से पीटा कि उसकी रीढ़ की हड्डी भी टूट गई। हैवानों ने हैवानियत की सारी हदें पार कर दी। आज यही वजह है कि पूरे देश में आक्रोश का माहौल है। इस तरह तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं योगी सरकार पर। हाथरस की बहन के लिए आज पूरे देश में लोग श्रद्धांजलि दे रहे हैं। हाथरस के बहन के साथ जो घिनौनी हरकत की, उसके साथ गैंगरेप किया गया, उसकी जीभ काट दी गई, उन चारों दरिंदों को पुलिस ने गिरफ्तार तो कर लिया है, मगर ये तस्वीर देखें आपके भी दिल झकझोर उठेंगे। ये माँ जो सर पटकती चिल्लाती, कोई इस माँ का दर्द सुनने वाला नहीं है। सबसे पहली बात, हाथरस में अंधेरे में अंतिम संस्कार हुआ, ये कैसा इंसाफ है? एक बेटी का पिता तक शामिल नहीं हो सका अंतिम संस्कार में, और पुलिस कहती है परिवार के कुछ सदस्य थे अंतिम संस्कार में शामिल थे। कौन था जो परिवार का सदस्य शामिल था अंतिम संस्कार की? जल्दी किसे थी, प्रशासन को या सरकार को? ये सवाल उठ रहे हैं और यही वजह है कि आज पूरे देश में आक्रोश का माहौल है। आज मुम्ब्रा कौसा में MIM party, Shiv Sena, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने हाथरस की बेटी को श्रद्धांजलि दी है। हम आपको सुनाते हैं MIM के kalwa mumbra अध्यक्ष Saif Pathan ने क्या कहा है, नगर सेवक शाह आलम आजमी ने क्या कहा है और शिवसेना मुस्लिम संघ के ठाणे शहर अध्यक्ष अनवर कच्छी ने क्या कहा है। वहीं तीसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं आम आदमी पार्टी की। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने इस पूरे मामले में क्या कुछ कहा है।
जी, जैसे कि आप लोगों को पता है, हाथरस में जैसे यूपी में हाथरस जिले में जैसे मनीषा वाल्मीकि के साथ जो हादसा हुआ है, उसके लिए आज हम लोगों ने यहाँ पर MIM की तरफ से कैंडल मार्च किया था मुम्ब्रा में। इसीलिए हम लोग सब यहाँ जमा हुए उसको श्रद्धांजलि देने के लिए। और जो यानी इस देश का कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही है, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि इतिहास दोहराया गया है। वहाँ पर हमारे जो शहीद भगत सिंह थे, उनकी भी बॉडी उनके परिवार वालों को नहीं दी गई थी और उनकी अंतिम क्रिया पूरी कर दी गई थी पुलिस की उस टाइम पे अंग्रेज़ों के जरिए। उसी तरीके से जो ये अंग्रेज़ों की औलाद है, जो ये संगी लोग, उन लोग उसी तरीके से आज कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे। हमारी एक बहन के साथ आज बलात्कार होता है, वो तड़पती रहती है। पहले तो FIR नहीं होती है, हल्का फुल्का छेड़छाड़ी का मामला होता है। जब मामला खुलने लगता है तो रेप केस में कन्वर्ट होता है और उसके बाद उसके परिवार वालों से छुपा करके रातों रात उसके शव को जला दिया जाता है। उसके खिलाफ आज हम लोग यहाँ पर एहतजाज करने खड़े।
जब से भाजपा सरकार आई 2014 से, 70 सालों से हमारे देश में ये मामला चल ही रहा था, लेकिन इतना न्याय व्यवस्था इतनी खराब नहीं हुई थी जितना ये 10 सालों के अंदर भाजपा सरकार के राज में हुआ। यही अगर कब तक हम लोग मोमबत्ती या कैंडल मार्च करते रहेंगे? जब तक कि ये कानून, अगर निर्भया कांड के केस में अगर ये लोग सही तरीके से सरकार और पुलिस स्टेशन ये लोग अगर कानून का अच्छा फैसला किए होते, उनको सजा मिली होती, तो आज ये बहन के साथ में ऐसा हादसा नहीं होता।
बहन मनीषा वाल्मीकि जो है, इनके साथ में मेरे ख्याल से हिंदुस्तान के अंदर सबसे ख़तरनाक ये वाक़या होगा, क्योंकि मैंने देखा है कि ये ऐसे कांड होते हैं रेप के, उसके बाद में बहुत सी डेथ हो जाती, मगर ये ज़बान काटना और ये तो जुल्म की इंतहा हो गई। तो मैं केंद्र सरकार से और इस हिंदुस्तान की सरकार से ये इल्तिजा करूंगा कि अब हमको मोमबत्तियाँ जलाना बंद करना चाहिए और अब हमको इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। मैं शिवसेना मुस्लिम संघ के तरफ से और एक इंसानियत के नाते ये बोलता हूँ कि जो भी हो इसके अंदर जिम्मेदार, हिंदू हो या मुसलमान हो, कोई जात धर्म इसमें नहीं आना चाहिए। अगर कोई महिला के ऊपर अत्याचार हो रहा है, ये ऐसी केस होती है, तो उनको सजाएं मौत देनी चाहिए और फांसी होनी चाहिए और तत्काल 15 दिन के अंदर इसका रिजल्ट होना चाहिए।
आपने देखा होगा कि निर्भया से लेकर आसिफा से लेकर के अभी हापुड़ में 6 साल बच्ची के साथ रेप हुआ था, उसके बाद कुछ दिन पहले कर्नाटक में हुआ था, अब जो है ये Hathras में हुआ है। बस इसके लिए अभी तक सारे तलाक के कानून बन जाते हैं, सारे कानून हिंदुस्तान के बनाए दिए जाते हैं, बिल जो है लॉकडाउन में तैयार हो जाता है, लेकिन आज तक कोई भी इस बिल को लेकर नहीं आया कि वो जो भी रेपिस्ट हो उसकी फांसी की सज़ा हो। ये कानून आज तक नहीं बन पाया। इसके लिए बहुत सख्त ज़रूरत है कि हिंदुस्तान में ऐसा कानून बने ताकि एक आदमी को जब लटका दिया जाएगा तो सब डर जाएंगे और इस घृणित कार्य से दूर हो जाएंगे।